तेरा फर्वरी के दिन सरोजनी नाइडू की जैनती मनाई जाती है इस दिन को देश में राष्ट्रिया महिला दिवस के तौर पर मनाया जाता है ध्यान रहे 8 मार्च को अंतर राष्ट्रिया महिला दिवस के तौर पर मनाया जाता है जो अलग है सरोजनी नाइडू का जन 13 फर्वरी 1889 को हैदराबाद में हुआ था सरोजनी नाइडू नाइटेंगल ओफ एंडिया के तौर पर प्रसिद्ध है स्वतंतरता सेनानी के इतर भारतिय साहित्य में उनकी भूमिका कवेत्री के तौर पर भी एहम रही है गोल्डन थ्रेशोल्ड उनकी कविताओं का संग्रा है बाजार्स ओफ हैदराबाद उनकी प्रसिद्ध कविताओं में से एक है वे आईनसी एनि भारतिय राष्टिय कॉंग्रेस के अधिवेशन के अध्यक्षता करने वाली दूसरी महिला और पहली भारतिय महिला थी सरोझनी नैडू संविधान सभा में शामिल 15 महिलाओं में से एक थी नमक सत्याग्रह और भारत छोड़ो आंदोलन में भी उनकी बहुत ही महतोपून भूमिका रही। ये उत्तर प्रदेश की पहली महिला राज्यपाल भी रही। मुस्लिम लीग और कॉंग्रेस के बीच हुए लखनाव समझोते में मुहम्मद अली जिन्ना की भूमिका के चलते उन्हें सरूजनी नाइडू ने हिंदू मुस्लिम एकता के राज़दूत की उपाधी दी थी। उत्तर पूर्वी राज्य त्रिपुरा ग्रेटर त्रिपुरा लैंड की मांग को लेकर खबरों में है। को संविधान के मुताबिक उनके अधिकार दिलवाना है। इसके मुताबिक संविधान के अनुछेद 2 और 3 के तहट त्रिपुरा की 19 इंडिजनस ट्राइब्स के लिए अलग राज्य का गठन करना है। कोर तलब है कि त्रिपुरा भारत के उत्तर पूरों में स्थितेक राज्य है। यह अपनी सीमा बांगलादेश, असम और मिजूरम से साज़ा करता है। त्रिपुरा बांगलादेश से उत्तर, पश्चिम और दक्षन तीनों तरप से घिरा हुआ है। त्रिपुरा 84 फीजदी अंतराष्ट्रिय सीमा से घिरा है। यह देश के अन्य हिस्सों में एनच 44 के जरिये जुड़ा हुआ है। त्रिपुरा की आधिकारिक भाशाएं बा संसद नए राजियों का गठन मौझूदा राजियों के क्षत्रफल, सीमा या नामों में परिवर्तन कर सकती है। संसद मौझूदा राजियों का क्षत्रफल घटा या बढढ़ा भी सकती है। इस खबर की एहमियत को समझने के लिए साल 2015 में UPSC द्वारा CAPF की प्रारंभि का क्षत्रफल बढ़ाना, किसी भी राजजी के भीतर एक स्वायत परिशत के स्थापना करना, कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनना था कि इन में से क्या कर सकती है। इसका सही जवाब है विकल्प सी। एपल माइक्रो एलेडी डिस्प्ले की तरफ शिफ्ट करने की तया सिफायर हमेशा अपने बूते चमक सकते हैं, माइक्रो एलेडी स्क्रीन कई छोटी मगर स्ट्रॉंग लाइट से तयार होती है, इसमें पिक्शर को कई सारे लाइट एमेटिंग डायोड के जरिये जनरेट किया जाता है, सैमसंग कमपनी माइक्रो एलेडी की दुनिया की पा सिगनल रिसीव करते हैं, यह माइक्रो एलेडी एक मॉड्यूल बनाते हैं, यह मॉड्यूल कमबाइन होकर स्क्रीन बनाते हैं, माइक्रो एलेडी रिजोलुशन फ्री, बेजल फ्री, रेशियो फ्री और साइज फ्री होते हैं, साइज फ्री से मतलब क्या है, साइज फ्री स इसके मुताबिक अगर कॉलेजियम ने किसी जज को सम्वेधानिक कोर्ट में नियुक्त करना तै किया है, अब इसे न्याईक समिक्षा के दाइरे में नहीं लाया जा सकता। कहने का मतलब ये कि कोट की न्याइक समिक्षा के शक्ति कॉलेजियम के निर्ने को रीकंसिडर करने के लिए नहीं लागू होगी न्याइक समिक्षा के शक्ति के तहट सुप्रियम कोट और हाई कोट किसी कानून को समविधान का उलंगहन करने पर रद्य तक कर सकते हैं नयाइक समिक्षा की शक्ती समविधान के अनुछे 13 से मिलती है। भारतिय समविधान में इसे USA के समविधान से अपनाये गया है। नयाइक समिक्षा के अवधारना की उत्पत्ती ही USA से हुई है। इसके उत्पत्ती पहली बार मारबरी बना मेडिसिन मामले में हुई थी। गौर तलब है कि शक्ती प्रिथक करण के सिध्धान्त के मुताबिक लोकतंत्र का हर स्तम जैसे कारेपालिका, विधाईका और नियाईपालिका अपने कारियों को अलग अलग संस्था के तोर पर करते हैं। भारत में कारेपालिका नेतिगत निर्णयों और कानूनों को लागू करने के लिए जिम्यदार है, विधाईका कानूनों का निर्माड करती है, नयाइपालिका विवादों को सुल्जाने के लिए जिम्यदार है, शक्ती का प्रिथक्करन सिध्धान्त भारतिय समविधान के बूद्ध सिध्धान्त का हिससा है इसका मतलब हुआ कि ऐसा कोई कानून या संशोधन पारित नहीं किया जा सकता जो इस सिध्धान्त को सीमित करता होगी सभी संस्थाएं आपस में एक दूसरे पर चेक एंड बैलेंस रखती हैं लिकिन एक दूसरे के कारियों में हस्तक पहला सवाल सरोजणी नाइडू के संबंध में निम्लिकित कथनों पर विचार कीजिए उनका जन्म वर्तमान पश्चिम बंगाल में हुआ था भारतिय राष्ट्रिय कॉंग्रेस के अध्यक्षता करने वाली वो पहली महिला थी स्वतंतरता से नानी के अलावा इनका युगदान साहित्य में भी रहा है वो परियुक्त में से सही कथन या कथनों का चुनाओ कीजिए केवल एक केवल दो और तीन केवल एक और तीन या फिर केवल तीन अगला सवाल है माइक्रो एलेडी का प्रयोग डिजटल डिवाइसिज में किया जा रहा है इसके लाब क्या है माइक्रो एलेडी रिजोलुशन फ्री बेजल फ्री रेशियो फ्री और साइज फ्री होते हैं O L E D की तुलना में बेहतर कलर रिप्रोडक्शन और ज्यादा ब्राइट होते हैं सही कथन या कथनों को चुनना है केवल एक केवल दू एक और दू दूनों न तो एक नहीं दू आईए देखे पिछले बुलेटिन में मैंने आपसे क्या सवाल पूछे थे उनके सही जवाब क्या हैं पहला सवाल था निम्लिखित कथनों पर विचार कीजिए नौड इस्ट्रीम एक गैस पाइपलाइन है केवल एक केवल दू एक और दो दोनों न तो एक नहीं दो सही जवाब है इसका विकल्प है यानि केवल एक यूएसे की जांच अगला सवाल मैंने पूछा था निम्लिखित कथनों पर विचार कीजिए क्लाइमेट इनेक्विलिटी रिपोर्ट दोसर तेज यूए नीपी क द्वारा जारी की जाती है केल्प फॉरेस्ट स्थलिया एको सिस्टम का एक प्रकार है और कूट के माद्यम से सही कथन चुनना था इस प्रशन का सही जवाब है ऑप्शन डी यानि ना तो एक और नहीं दो यानि दोनों कथन गलत है वर्ल्ड इनेक्विलिटी लैब ने क्ल पर तलबे के कॉलेजियम ने विक्टोरिया गौरी को हाई कोट में प्रमोट करने की सिफारिश की थी हाला कि इस नियुक्ति पर विवात शुरू हुआ जब मदरास हाई कोट के वकीलों ने उन पर नफरती भाशन देने का आरोप लगाया साथी भारत के मुखे नाधीश से सिफारिश को वापस लेने की मांगी थी सुप्रेम कोट ने इसमें हस्तक्षेप करने से इंकार कर दिया था साथी साफ कया था कि एक उमिद्वार की राजनितिक संबधता या उनके विचारों की सारवजनिक अभिव्यक्ति नाधीश के रूप में उनके काम को प्रभावित नहीं करती उसके बाद विक्टोरिया गौरी ने मदरास हाई कोट के एक अतरिक्त नयाधीश के रूप में शपत ली इसके बाद विशेशग्यों ने चिंता जाहिर की है दरसल हाई कोट के जजों के शपत का वर्णन सम्विधान की अनुसूची 3 में किया गया है अनुसूची 3 के मताबिक हाई कोट के जज की शपत में कहा जाता है कि वे बिना किसी पक्षपात के नयाई करेंगे ये शपत हाई कोट और सुप्रीम कोट के जजज के लिए यूनिक है वे सम्विधान के प्रहरी माने जाते हैं इसी के मद्दे नजर विशेशग्यों का सवाल है कि धार्मिक कटर्ता दिखाने वाला व्यक्ति शपत का निर्वहन कैसे कर पाएगा आपको बता दें कि सम्विधान की अनुसूची 3 में इस खबर के एहमियत को समझने के लिए साल 2017 में प्रारंभिक परिक्षा में पूछे गए सवाल पर गौर करते हैं सवाल पूछा गया था भारतिय सम्विधान की त्रीतिय अनुसूची में निम्नलिखित में से क्या उपबंधित है संग के मंत्री के लिए पद की शपत का प्रारू उच्चितम नयाले के मुख्य नयधीश द्वारा ली जाने वाली शपत का प्रारू भारत के राष्टपती की पद की शपत का प्रारू संसत के सदस्य द्वारत ली जाने वाली शपत का प्रारू कूट का प्रेयोग कर सही उत्तर चुनना था एक दो तीन, दो तीन चार, एक दो चार या फिर एक दो तीन और चार इसका सही जवाब है विकल्प सी हालिया शोद के मुताबिक वैग्यानिकों ने 12 फोल्ड सिमिट्री वाले क्वासी क्रिस्टल के नए प्रकार की खोज की है ये क्वासी क्रिस्टल USA के निब्रासका में मिला है वैग्यानिकों का मानना है कि क्वासी क्रिस्टल किसी एक्सिडेंटल इलेक्रिक डिस्चार्ज के जरीए तैयार हुआ है क्वासी क्रिस्टल क्रिस्टल जैसे ही पदार्थ होते हैं लेकिन इनमें संरचना का फर्क होता है क्रिश्टल में परमाडू repeating pattern में अरेंज़ होते हैं जबकि क्वासी क्रिश्टल में परमाडू एक pattern में अरेंज़ तो होते हैं लेकिन ये pattern repeat नहीं होता क्वासी क्रिश्टल का प्रयोग non-stick, frying pan, acupuncture के लिए बनने वाले needles और razor blade में किया जाता है और तलबे के साल 2011 में डॉन शैचमेन को क्वासी क्रिश्टल की खोज के लिए रसायन के नोबिल पुरसकार से नवाजा गया था उन्होंने ये खोज 1982 में की थी उससे पहले तक भौतिक विग्यानियों का मानना था कि हर क्रिश्टल एक repeated pattern follow करता है इसके बाद से इनका उत्पादन लैब्स में किया जाने लगा प्राक्रिटिक तोर पर क्वासी क्रिश्टल का मिलना एक rare event है USA में मिला क्वासी क्रिश्टल प्राक्रिटिक तोर पर हासिल हुआ तीसरा क्रिश्टल है पहली बार साल 2009 में यह रूस में मिला था दूसरी बार साल 2021 में न्यू मैक्सिको से हासिल हुए debris से मिला था न्यू मैक्सिको USA का एक राज्य है यहाँ पर साल 1945 में दुनिया में पहली बार nuclear explosion टेस्ट हुआ था यह क्वासिक क्रिस्टल इसी साइट के debris से हासिल हुआ था USA द्वारा किये गए इस टेस्ट का कोट था Trinity इंडिया दा मोधी क्वेस्टन डॉक्यमेंटरी के चलते सुर्खियों में आई BBC एक बार फिर से खबरों में है दरसल income tax department ने BBC के दिल्ली और मुंबई ओफिस में सर्वे किया CBDT यानि Central Board of Direct Taxes के Senior Officials के मुताबिक यह सर्च नहीं था सर्वे था इसकी वज़ा BBC द्वारा Tax Evasion यानि करवंचन और अनियमितताओं को बताया गया है हम समझते हैं कि सर्च और सर्वे में फर्क क्या है Income Tax Act 1961 Officials को किसी भी प्रिमाइस में चाहे वो घर हो या दुकान हो, फैक्टरी हो, ऑफिस हो एंट्री की यानि प्रवेश की शक्ती देता है जहां पर Officials Search and Seize Operation कर सकते हैं सर्वे की शक्ती Income Tax 1961 की धारा 133A के जरिये मिलती है सर्वे के वल बिजनेस प्रिमाइस में ही कंड़क्ट किये जा सकते हैं बिजनेस आवर्स के दौरान, यानि उन्ही घंटों के दौरान किया जा सकता है जबकि सर्च ऑपरेशन दिन में किसी भी वक्त किया जा सकता है सर्वे के दौरान IT Officials Documents देखते हैं सर्च के दौरान असायोग के स्थिति में Officials किसी दरवाजे खिड़की आदी को तोड़ सकते हैं सर्वे के दौरान ऐसा नहीं किया जा सकता है एक तरह से सर्वे, सर्च ऑपरेशन का जेंटल वर्जन है इसका प्राथमिक मकसद सूचनाय जुटाना होता है आपको बता दें कि BBC का गठन एक ट्राइवेट कॉर्पोरेशन के तौर पर 18 अक्टूबर 1922 को हुआ था तब इसे British Broadcasting Company के नाम से जानते थे साल 1926 में हुई Strike के वर कवरेज के चलते BBC को ब्रिटेन की जनता की सरहना मिली इसी साल ब्रिटेन की संसदिया समीती ने इस कंपनी को Crown Chartered Organization का दरजा देने की सिफारिश की इसे British Broadcasting Corporation नाम दिया गया कंपनी अंतिम रूप से संसद की प्रती जवाब दे हो गई हाला कि अपनी गतिविधियों के लिए इसे स्वतंतरता हासिल रही 13 फरवरी को EPIDA यानि Agricultural and Processed Food Products Export Development Authority ने अपना 37 स्थापना दिवस मनाया EPIDA का गठन संसद ने Act के जरीय किया था यहाँ अपने अस्तित्व में 13 फरवरी 1986 को आई EPIDA भारत सरकार के वानिज्य एवं उद्योग मंत्राले के तहत एक स्वायत निकाए है यानि कि Autonomous Buddy है इसका मुख्याले नई दिल्ली में है EPIDA को EPIDA अधिनियम की अनुसुची एक में शामिल 17 क्रिशी और प्रसंस्कृत खादे उत्पाद के निर्यात संवर्धन और विकास की जिम्मदारी सौंपी गई है बास्मती चावल को EPIDA Act की अनुसुची दो में शामिल किया गया है इसके अलावा EPIDA को चीनी के आयात की निर्यात की जिम्मदारी भी सौंपी गई है EPIDA क्रिशी उत्पादों के निर्यात को बढ़ावा देने के लिए बुनियादी ढाचे और गुरुवत्ता को बढ़ाने के अलावा बाजारों के विकास में भी काम कर रही है आईए जल्दिस देखते हैं आज के बुलेटिन पर आधारित क्या सवाल बनते है पहला सवाल है निमलिकित कथनों पर विचार कीजिए प्राकृतिक तोर पर क्वासी क्रिस्टल बहुतायत में पाये जाते हैं क्वासी क्रिस्टल की खोज के लिए 2011 में डॉन शैचमैन को नोबेल दिया गया था कूट का प्रयोग कर सही कथन चुनना है केवल एक केवल दो एक और दो दोनों न तो एक नहीं दो अगला सवाल निमलिकित कत्रों पर विचार कीजिए सम्विधान की अनुसूची तीन में राज्जियों के लिए राज्यसभा की सीटों का वर्णन है आईए देखते हैं पिछले बुलेटिन पर आधारित क्यास प्रशन पूछे गये थे और उनके सही जवाब क्या है सरोजनी नाइडू के संबंध में निमलिकित कत्रों पर विचार कीजिए उनका जन्म वर्तमान पश्चिम बंगाल में हुआ था भारतिय राश्ट्रिय कॉंग्रेस के अध्यक्षता करने वाली पहली महिला थी वो स्वतंत्रता से नानी के अलावा इनका योगदान साहित्य में भी रहा है सही कथन को चुनना था केवल एक केवल दो और तीन केवल एक और तीन या फिर केवल तीन सही जवाब है विकल्प डी यानि केवल तीसरा कथन सही है सरोजनी नाइडू का जन्म वर्तमान हैद्राबाद में हुआ था विभारतिय राश्ट्रिय कोंगरेस की अधैक्षता करने वाली पहली भारतिय महिला थी और साइज़ फ्री होते हैं OLED की तुनला में बहतर कलर रिप्रोडक्शन और ज्यादा ब्राइट होते हैं कथन को चुनना था सही कूट के माध्यम से केवल एक केवल दो एक और दो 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 न तो एक नहीं दो विकल्पसी यानि दोनों कथन यहां सही है विदेश मंतरी S. जैशंकर ने फिजी में विश्वे हिंदी सम्मिलन का शुभारंब किया विश्वे हिंदी सम्मिलन का आयोजन भारत और फिजी की सरकार द्वारा मिलकर किया रहा है ये 12 हुआ विश्व हिंदी सम्मेलन है जिसका आयोजन फिजी में 15 से लेकर 17 फरवरी 2023 के दौरान किया जा रहा है 11 हुआ विश्व हिंदी सम्मेलन 2018 में हुआ था मौरिशस में विश्व हिंदी सम्मेलन की परिकल्पना राष्टर भाषा प्रचार समिती वर्धाद्वारा 1973 में की गई थी इसके बाद 1975 में ततकालीन प्रधान मंत्री इंदिरा गांधी ने विश्व हिंदी सम्मेलन की शुरुवात की पहला विश्व हिंदी सम्मेलन नागपूर में आयो जित हुआ था। इस दौरान मौरशस के ततकालीन प्रधान मंत्री सर्शिव सागर राम गुलाम ने विश्व अस्तर पर हिंदी संबंदित गतिविधियों के समनवयन के लिए एक संस्था के स्थापना का विचार रखा। लगतार कई विश्व हिंदी सम्मेलनों में मन्थन के बाद मौरशस में विश्व हिंदी सचिवाले इस्थापित करने पर भारत और मौरशस की सरकारों के बीच सहमती हुई। दोनों सरकारों के बीच समझोते पर हस्ताक्षर हुए। मौरशस की विधान सभा में अधिनिय पारित किया गया 11 फर्वरी 2008 को विश्व हिंदी सचिवाले ने आधिकारिक रूप से काम करना शुरू किया सचिवाले का मुख्य मक्सद एक अंतरराष्ट्रिय भाषा के रूप में हिंदी का प्रचार करना है साथ हिंदी को सन्युक्तराष्ट संग की आधिकारिक भाषा बनाने के लिए एक वैश्विक मंच तयार करना भी है आपको बता दें कि भारतिय संविधान के अनुचे 343 के तहत संग की आधिकारिक भाषा हिंदी देवनागरी लिपी में होगी वहीं सम्विधान के अनुच्छे 351 में केंद्र सरकार का यह करतव्य होगा कि वह हिंदी को बढ़ावा दे ये बाते कही गई हैं। हिंदी भारत की आधिकारिक भाषा है। भारत के अलावा साथ अन्य देशों में हिंदी का इस्तेमाल मात्री भाषा के तौर पर किया जाता है। अगर ये बिल पारित हो जाता है तो राजस्थान देश का पहला राज्य होगा जहां पर स्वास्ते को लेकर ऐसा कानून होगा। प्राइविट डॉक्टर्स और हॉस्पिटल्स के द्वारा बिल में कुछ संशोधनों को लेकर स्ट्राइक भी किया गया है। सरकार के मुताबिक बिल का मकसद है लोगों के स्वास्त की रक्षा करना। साथ ही उन्हें समय से पहले मौत से बचाना और स्वास्त पर होने वाले खर्च के चलते लोगों की जेब पर पढ़ने वाले बोज को कम करना। बिल के मुताबिक राजस्तान के निवासियों को किसी भी हेल्थ केर इस्टेबलिश्मेंट से स्वास्त सुविधाय हासिल करने का अधिकार होगा। इसमें निजिक शत्र के हॉस्पिटल्स शामिल हैं। बिल में ये साफ नहीं है कि इन फ्री स्वास्त सेवाओं के एवज में निजिक शत्रों को रेंबर्स किया जाएगा या फिर नहीं है। 24 गंटे में रिस्पॉंड करना होगा। अगर इस टाइम फ्रेम से ज्यादा वक्त लगता है तो डिस्ट्रिक्ट हेल्थ अथॉर्टी इन मामलों को सुलजा के रिपोर्ट को 30 दिनों के भीतर अपलोड करेगी। इस रिपोर्ट में मरीज के मेडिकल हिस्ट्री भी होंगे जिससे मरीज की निज्टा का उलंगन हो सकता है। आपको बता दें कि अनुछे दुनी से एक जी के तहट किसी भी व्यापार, व्यवसाय या प्रोफेशन को अपनाने की स्वतंतरता की बात कही गई है। भारतिय सम्विधान में स्वास्थे का अधिकार नहीं दिया गया है। हाला कि सम्विधान के नीती निदेशक तत्वों में सार्वजनिक स्वास्थे को लेकर प्रावधान हैं। इसके अलावा अनुछे 243 जी में इस्थानिया निकायों को सार्वजनिक स्वास्थे को मजबूत करने की बात कही गई है। यूनियन केबिनेट ने दो लाख पंचायतों में पैक्स यानि प्राइमरी एग्रिकल्चरल क्रेडिट सोसाइटी के गठन को मनजूरी दी है। इन्हें पांच सालों में गठित किया जाएगा। गौर तलब है कि पैक्स यानि पी एसी एस गाओं के इस तर पर क्रेडिट सोसाइटी होती हैं। ये तीन इस तरिये कोपरेटिव क्रेडिट स्ट्रक्शर का लाश्ट लिंक होती हैं। कौपरेटिव क्रेडिट इस्ट्रक्चर में राजी के इस्टर पर SCBs यानि स्टेट कौपरेटिव बैंक्स होते हैं SCBs से क्रेडिट DCCBs यानि डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल कौपरेटिव बैंक्स को ट्रांसफर किया जाता है DCCBs जिले के इस्टर पर काम करती है DCCB, PACS के साथ मिलकर काम करती हैं जिनके पहुंच सीधे किसानों तक होती है PACS में किसान ही सदस्य होते हैं इनमें ओफिशिल्स का चुनाव इनहीं सदस्यों के बीच में से होता है PACS, Short Turn Loan के लिए काम करती है इससे किसान अपने बीज और उर्वरक की जरूरतों को पूरा कर सकते है बैंक्स ये लोन 7% के दर पर मोहिया कराती है इसमें किंदर सरकार 3% और राजजी की सरकारें 2% की सबसीडी देती है इस तरह किसानों को लोन जो प्राप्त होता है वो मातर दो प्रतिशत के दर पर हासिल होता है पैक्स की सबसे बड़ी खासियत है कि ये कम पेपर वर्क में शौट टर्म के लिए लोन मुहया कराती है अनुसूचित व्यावसाई के बैंक्स में किसानों को बहुत सारे पेपर वर्क से गुजरना पड़ता है यूनियन कैबिनेट ने सेंटरली स्पॉंसर्ड वाइबरेंट विलेज प्रोग्राम को मंजूरी दी है इस यूजना को वित्तवर्ष 2022-23 से 2026 तक के लिए मंजूरी दी गई है कारिक्रम के तहट देश की उत्तरी सीमा से सटे गाउं में व्यापक विकासकारियों को अंजाम दिया जाएगा कारिक्रम के पहले चरण में 662 गाउं में रोजगार के अवसर स्रिजित किये जाएगे जिससे इस्थानिया जनसंख्या का प्रवासन रुख सके लोगों का प्रवासन रुखने से सीमावर्ती क्षत्रों की सुरक्षा में भी इजाफा होगा गाउं के इस्तर पर स्थानिय प्राक्रतिक और मानिविय संसाधनों की पहचान की जाएगी इन्हें हब एंड स्पोक मॉडल पर विक्सित किया जाएगा इन सीमा वर्ती राज्जियों में आव संरचना विकास और रोजगार के आवसर स्रिजित होंगे वाइबरेंट विलेज एक्शन प्लान को जिला प्रशासन द्वारा ग्राम पंचायत की मदद से तयार किया जाएगा वाइबरेंट विलेज प्रोग्राम की घोशना बजट स्पीच 2022 में की गई थी इसमें साफ किया गया है कि कारिक्रम की ओर लैपिंग बॉर्डर एरिया डिवलप्मेंट प्रोग्राम के साथ नहीं होगी आईए जल्दिस देखते हैं आज के बुलेटिन पर आधारित क्या सवाल बन सकते हैं जाल सवाल है विश्व हिंदी संहेलन के संबंध में निमलिखित कठ्रों पर विचार कीजिए बारहवे विश्व हिंदी संहğinरन और और दो दो नहिं तो एक नहीं से उत्तरी सीमा के गाउं में और संरचना विकास से सभी गाउं की स्थानिया संस्कृति के पहलूं को अंतराश्ट्री अस्तर पर पहचान दिलाने से आईए जल्दिस देखें पिछले बुलेटि में मैंने क्या सवाल पूछे थे और सही जवाब क्या हैं पहला सवाल था निम्लिखित कथनों पर विचार कीजिए प्राकृतिक तौर पर क्वासी क्रिस्टल बहुत आयत में पाय जाते हैं क्वासी क्रिस्टल की खोज के लिए 2011 म को नोबेल दिया गया था कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनना था केवल एक केवल दो एक और दो दोनों न तो एक और नहीं दो सही जवाब है विकल्प बी यानि केवल दो पहला कथन गलत है प्राकृतिक तौर पर क्वासी क्रिस्टल का मिलना एक रेयर एवेंट होता ह अगला सवाल मैंने आपसे पूछा था निमलिकित कत्रों पर विचार कीजिए सम्विधान की अनुसूची तीन में राजियों के लिए राज्यसभा की सीटों का वर्णन है एक्रिकल्चरल एंड प्रॉसेश्ट फूड प्रोड़क्ट्स एक्सपोर्ट डेवलप्मेंट सम्विधान की अनुसूची तीन में कई सम्विधानिक पदों की शपत का प्रारूप दिया गया है एपिडा भारत सरकार के वानिज्जेवम उद्योग मंत्राले के तहत एक स्वायत निकाये हैं अ हाँई में एंचार्सी आनी राश्ट्री मानवादिकार आयोग ने मेंटल हैल्थ केर के हऊस्पिटलस पर र रखा जा रहा है जिससे मानसिक रोगों से जूज रहे लोगों के मानवादिकारों का उलंगन होता है इससे सम्विधान में मिले अनुच्छेद 21 का भी उलंगन होता है इसके अलावा अब संरचना की कमी डॉक्टर्स की कमी बाकी की सुविधाओं के स्थिति भी खराब है एन हेल्थ केर ट्रीटमेंट की गरेंटी देता है गौरतलाभे की राश्ट्री मानुवाधिकार आयो का गठन 12 अक्टूबर 1993 में हुआ था इसे मानुवाधिकार अधनियम 1993 के जरिए गठित किया गया था इस अधनियम को प्रोटेक्शन ऑफ यूमन राइट्स एमेंडमेंट एक्ट 2006 के जरिए संशोधित भी किया गया था राश्ट्री मानुवाधिकार आयो का गठन पेरिस सिध्धानतों के आनुरूप हुआ है ये देश में मानुवाधिकारों को बढ़ावा देने के लिए जिम्मेदार है आरबियाई ने साफ किया है कि डेबिट कार्ट्स पर दिये जा रहे है लोन्स और EMI यानि एक्विड़ेड मंथली इंस्टॉल्मेंट को आरबियाई की डिजिटल लेंडिंग गाइडलाइन से शाषित किया जाएगा क्रेडिट कार्ट्स पर चल रहे प्रोग्राम्स को Master Direction on Credit Card and Debit Card Assuance 2022 के जरिये ही शाषित किया जाएगा हलाकि क्रेडिट कार्ड के ऐसे लोन उत्पाद जो EMI के इतर हैं और Master Direction on Credit Card and Debit Card Assuance 2022 में कवर नहीं है उन्हें Digital Lending Guidelines के तहत ही शामिल किया जाएगा डिजिटल लेंडिंग गाइडलाइन के मुताबिक इसके दायरे में आने वाले निकायों को एक KFS यानि की Facts Statement सौपना होगा KFS में Annual Percentage Rate Recovery Mechanism और शिकायतों का निवारण आदि को मेंशन करना होता है RBI के मताबिक सभी LSP यानि लेंडिंग सर्विस प्रोवाइडर्स को इन गाइडलाइन्स के मताबिक काम करना होगा आपको बता दें कि डिजिटल लेंडिंग से मतलब है कि एक remote और automated डिजिटल लेंडिंग प्रोसेस जिसमें loan, approval, recovery, credit assessment आदि डिजिटल तगनीक के जर्य किये जाते हूँ प्रुधान मंतरी नरेद मोदी ने 16 फरवरी को जल जन अभियान का शुबारंब वर्चुली किया है इसकी शुरुवात राजस्थान के सिरोही जिले में आबू रोड से की गई इस मौके पर केंद्रिय जल शक्ति मंतरी गजेंद्र सिंद्र शेखावत और फिल्म अभिनेता नाना पटे कर मौजूद रहे इस रास्ट व्यापी कैमपेन का संचालन ब्रह्मकुमारी संगठन और जल शक्ति मंतरा लेके द्वारा किया जाएगा इसके तहट आट महीनों के भीतर देश के पाँच हजार से ज्यादा जल निकायों को संरक्षित किया जाएगा साथ ही नए जल निकायों का गठन भी किया जाएगा इस कैमपेन में 10 करोड लोगों तक पहुँच बनाने का लक्ष रखा गया है इसमें माना गया है कि जन चेतना का विकास करके ही जलसन रक्षन के लक्ष को हासिल किया जा सकता है प्रजापिता ब्रह्मुकुमारी इश्वरीय विश्विद्याले को ब्रह्मुकुमारीज के नाम से जाना जाता है भारत में इसका गठन साल 1936 में ब्रह्मुकुमारीज का प्रचार प्रसार साल 1971 से हुआ है इसके सेंटर्स 120 से ज्यादा देशों में मौजूद है इसका मकसद लोगों में आध्यात्मिक ज्यान से रूबरू कराना है इसमें मेडिटेशन और अध्यन जैसी गत्विदियां शामिल की जाती है आपको बता दें कि जल शक्ति मंत्राले द्वारा जल जीवन मिशन योजना भी चलाई जा रही है जिसका मकसद देश के सभी ग्रा अफ्रीका से भारत ट्रांस लोकेट किये जाने हैं यह चीते मध्यप्रदेश के कुनो नेशनल पार्क में लाए जा रहे हैं ध्यानरे सितंबर 2022 में चीते नामीबिया से लाए गए थे दुनिया में सबसे ज्यादा चीतों की संख्या नावीबिया में पाई जाती है दुनि कुनो नेशनल पार्क मध्यप्रदेश के श्योपूर जिले में हैं इसका नाम कुनो नदी के नाम पर पड़ा हुआ है यह नदी पार्क में दक्षण से उत्तर क्यों प्रवाहित होती है यह पार्क को दो भागों में विभाजित करती है चीते साल 1952 में देश से एक्स्टिं है और इसका वेगनिक नाम एसीनोनेक्स जिबुतस है इसकी स्पीड सतानबे से 113 किलोमेटर प्रतिगंटे हो सकती है जंगल में इसका एवरेज लाइफ स्पैम 14 साल तक जबकि कैपिटिविटी में 20 साल तक हो सकता है आम तोर पर यह रहने के लिए ओपन ग्रासलेंड पसं आईए बात करते हैं बुलिटेन पर आधारित प्रश्णों की पहला प्रश्ण है रास्ट्री मानुवादिकार आयोक के संबंध में निम्लिकित कत्नों पर विचार कीजिए रास्ट्री मानुवादिकार आयोक का गठन 12 अक्टूबर 1993 को हुआ था इसका गठन पेरिस सिद् स्थान से की गई दुनिया में सबसे ज़्यादा चीतों की संख्या दक्षन अफ्रीका में पाई जाती है उप्रुक्त में से कौन सा गलत कथन है उसका चुनाव कीजिए केवल एक केवल दो एक और दो दोनों नहीं एक नहीं दो आइए ब नज़र डालते हैं पिछले बुलिटें पराधारित प्रशनों पर और जानते हैं उनके सही उतर प्रशन था विश्वे हिन्दी संबेलन के संबंध में निमलिकित कथनो पर विचार कीजिए पहले विश्व हिंदी संबिलन का आयोजन मौरिशस में किया गया था पहले विश्व हिंदी संबिलन का आयोजन प्रधान मंतरी मनमोहन सिंग के कारेकाल में किया गया था उप्रिक्त में से सही कथन या कथनों का चुनाव कीजिए केवल एक, केवल दो, एक और दो दो नो ना तो एक नहीं दो इसका सही जवाब है विकल्ब D बारे में विश्व हिंदी संभिलन कायोजन पिजी में किया जा रहा है पहले विश्व हिंदी सम्मेलन कायोजन प्रधान मंत्री इंद्रा गांधी के कारेकाल में किया गया था अगला प्रश्ण था वाइबरेंट विलेज प्रोग्राम सम्मंदित है उत्तर पूर्वी राज्यों के गावों में अवसनरचना के विकास से देश के हर गावों में 5G सेवाएं पहुचाने से उत्तरी सीमा के गावों में अवसनरचना के विकास से या सभी गावों के इस्थानी इस संस्कृति के पहलूओं को अंत्रास्टे इस तर पर पहचान दिलाने से इसका सही जवाब है विकल्ब सी दुनिया की एक और बड़ी कंपनी भारतिय मूल के सीएओ को न्युक्त करने वाली है दर असल यूट्यूब की पूर्व सीएओ सुसान वजस्की ने स्तीफा दे दिया है इसके बाद यूट्यूब की पैरेंट कंपनी अल्फाबेट ने नए सीएओ नील मोहन के नाम की खोशना की है वर्तमान में नील मोहन यूट्यूब में चीफ प्रोड़क्ट ऑफिसर है नील मोहन का नाम इंडियन अमेरिकन सीएओ की लीग में शामिल हो गया है गौरतलब है कि गूगल की पैरेंट कंपनी अल्फाबेट के सीएओ सुन्दर पिछाई है माइक्रोसॉफ्ट के सीएओ सत्या नडेला एडोब के सीएओ शांतनु नारायन और आईबी एम के सीएओ अरविंद कृष्णा इसली के कुछ अन्य बड़े नाम है लीना नायर लगजरी ब्रांड शनेल की सीएओ है यूएसे के वर्कफोर्स में भारती मूल के लोगों की संख्या तकरीबन 6 फिसदी है हलाकि टॉप पोजिशन पर ये मौजुदगी इस अनुपात में कहीं ज्यादा है मेड इन इंडिया मैनेजर के लेखक के मुताबिक कोई और देश अपने नागरिकों को इतने ग्लेडिटोरियल मैनेजर्स में तयार नहीं करता जितना की भारत मतलब ये कि भारती एक रफ टफ महौल में बड़े होते हैं इसकी एक वज़ा उननीस सो साथ में यूएसे की एमिग्रेशन पॉलिसी में हुआ बदलाव भी है इस दोरान सिविल राइट्स मुवमेंट्स की बदलत नेशनल ओरिजन कोटा के स्थान पर स्किल्स को तवज़ोदी जाने लगी तेरी यानि T.E.R.I. The Energy and Resources Institute की सालाना आयोजित होने आली बैठक WSDS 22 से 24 फरवरी 2023 के बीच नई दिल्ली में होगी WSDS से मतलब है World Sustainable Development समीती इसकी अम्डेला थीम Main Streaming Sustainable Development and Climate Resilience for Collective Action रहेगी समीती का आयोजन साल 2001 से किया जा रहा है T.E.R.I. यानि तेरी नई दिल्ली स्थित एक स्वतंत्र Research Institute है WSDS तेरी का एक flagship event है इस event के जरिये तेरी की कोशिस रहती है कि जलवाई परिवर्तन से लड़ने के लिए सरकारों, व्यवसायों, अकादमियों और व्याज्यानिकों और युवाओं आदि को एक मंच पर लाया जा सके तेरी की बात करें तो यह एक स्वतंत्र और बहु आयामी संगठन है यह जलवाई परिवर्तन परियावर्ण आदिविश्यों में गहन शोद करता है तेरी के मुख्यक्षेत्र हैं संसाधनों के प्रभावी उपयोग को बढ़ावा देना सतत प्रक्रियाओं तक पहुँच को बढ़ाना और परियावर्ण पर जलवाई पर रुरतन के प्रभाव को कम करना साल 2015 में सयुक्तराष्ट के सदस्यों द्वारा दे 2030 एजिंडा पॉर सस्टेनेबल डवलप्मेंट को अपनाया गया था इसके तहट सत्रह SDG निर्धारित किये गए हैं इन लक्षों को साल 2030 तक हासिल किया जाना है पहला SGD है हर जगह से हर रूप में गरीबी को खत्म करना दूसरा SDG है भूख को खत्म करना खाद्य सुरक्षा को हासिल करना तीसरा है अच्छा स्वास्थ चोथा है गुडवत्ता परक्षिक्षा की बात करना पांचवां लेंगिक समानता की बात करता है छटवां स्वक्ष जल और स्वक्षता से संबंदी थे साथवां SDG वहनी और स्वक्ष उर्जा से संबंदी थे 8. गरिमा में काम और आर्थिक संवृध्धी से संबंदी थे 9. SDG उद्योग, नवाचार और अवसंदचना से संबंदी थे 10. असमान्ता को कम करने से संबंदी थे 11. सतत शहरों और समुदाईों से संबंदी थे बारवां SDG जिम्मेदार खपत और उतबादन से संबंदिते है। नेरवां SDG जलवाय परवरतन से संंबंदिते है। चोदवां सतत विकास के लिए महा सागरों, समुद्रों और समुद्र संसाधनों का सनरक्शन और सतत उपयोग से संबंदिते है bend, 15 SDG जमीन पर जीवन से संबंदित है, 16 SDG शान्ती न्याय और मजबूत संस्थानों से और वहीं 17 SDG लक्षियों की प्राप्तिकी साजिधारे से संबंदित है, इस खबर की हमियत को समझने के लिए साल 2016 में UPSC की प्रारंभीक परिक्षा में पूछे गए सवाल पर आये करते है प्रश्न था, निमलिखित कथनों पर विचार कीजिए, धारणी विकास लक्ष यानि Sustainable Development Goals पहली बार 1972 में एक वैश्विक विचार मंडल Think Tank जिसे Club of Rome कहा जाता था ने प्रस्तावित किया था, धारणी विकास लक्ष 2030 तक प्राप्त किये जाने हैं, उप्रिक्त कथनों में इसे कौन सा या कौन से सही है या हैं, केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों ना तो एक ना ही दो, इसका सही जवाब है विकल्प भी यानि केवल दो विश्योबैंक के अध्यक्ष डेविट मौलपास ने घोशना की है कि वे अपने 5 साल के कारेकाल से पहले ही स्तीफा देंगे, उन्हें साल 2019 में इस पद पर न्यूक्त किया गया था, इसकी वजह जलवायू कारेकरताओं की नाराजगी है, दरसल उनका मानना है कि जलवायू आपदा से निपटने के लिए डेविद मौलपास की अप्रोच सही नहीं है, इसके बाद USA की ट्रेजरी सरकेटरी जेनेट एलेन ने इस पद पर नॉमिनेशन की बात कही है, लंबे समय से एक परंपरा के मुताबिक विश्व बैंक के अध्यक्ष का चुनाव USA की सरकार तो IM के अध्यक्ष को यूरोपिय देश चुनते हैं, गौरतलब है कि साल 1944 में 44 देशों के प्रतनिधियों ने ब्रेडन वुट्स न्यू हैंपशायर में एक सम्मेलन किया था, इसका मकसद विश्व युद्ध से तबाह हुई अर्थ्यवस्ता को अंतराश्टी सयोग से फिर से करना था, इस सम्मेलन ने दो संगठनों को जन्म दिया था, IMF और विश्व बैंक, विश्व बैंक के लिए ड्राफ्टिंग जॉन मेनाड कीन्स ने की थी, विश्व बैंक को गठित करने का मकसद था, विश्व युद्ध से बरबाद हुई अर्थ्यवस्ताओं की रीबिल इन दिनों विवादों में है, दरसल लोगों में लावडी नृत्य की संस्कृति में डीजे और अन्य पहलूओं को शामिल करने से नाराजगी है, लोगों के मताबिक ये नृत्य की परंपरा और गरिमा को नकारातवक तोर पर प्रभावित करता है, लावडी लावण्य यानि सौंदर ये शब्द से बना है, ये एक परंपरागत लोक नृत्य है, इसमें महिलाएं नौगज लंबी चमकीली साड़ी पह में हुआ था, इनमें कई सब जेनर्स होते हैं, जिनमें से एक शरंगारिक है, सोशल मीडिया के बढ़ते दबाव से नृत्य काफी प्रसिद्ध हुआ है, आपको बता दें कि संगीत नाटक कैदमी ने कुल आठ नृत्यों को शास्त्री नृत्य की मानिता दी है, इनमें भर आउ सहित कुल नृत्यों को शास्त्री नृत्य की मानिता दी है, भरतनाट्यम तमिलनाडू, कुचीपुडी, आंत्प्रदेश, कथक कली और मुहनी अटम के रल से संबंदित हैं, कथक उत्तर प्रदेश तो सत्री असम से तालुक रखता है, चलिए अब नज़र डालते हैं आज के बुलेटेन पर आधारित प्रश्णों पर, पहला प्रश्ण है, निमलिकित कथनों पर विचार कीजिए, वर्ड सस्टेनेवल डवलेप्मेंट समित का आयोजन युनाइटेड नेशन्स के द्वारा किया जाता है, टी आराई यानि टेरी परियावरण मंत्राले के त के रल से है, उप्रिक्त में से सही कथन ये कथनों का चुनाव कीजिए, केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों ना तो एक ना ही दो, आईए अब नज़र डालते हैं पिछले बुलेटेन पर आधारित प्रश्णों पर और जानते हैं उनके सही उत्तर, प्रश्ण था, रा कथन ये कथनों का चुनाव कीजिए, केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों ना तो एक नहीं दो, इसका सही जवाब है विकल्प सी, यानि दोनों कथन सही हैं, अगला प्रश्ण था, निमलेखित कथनों पर विचार कीजिए, जल जन अभियान के शुरुआत राजस्था इसका सही जवाब है विकल्प B, गलत कथन पूछा गया है, दूसरा कथन गलत है, दुनिया में सबसे ज़्यादा चीतों के संख्या नामीबिया में पाई जाती है झाल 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 झाल, झाल ध्यादा झाल